जहां तक मुझे याद है गाइस दस बारह सीजन तो हो चुके हैं मुझे पुशिंग करे, ठीक है। हर बार धोखा देके निकल जाता हूँ कि इस बार करेंगे इस बार करेंगे, लेकिन इस बार कह रहा हूँ पक्का करेंगे, ठीक है, इस बार करेंगे, पक्का करेंगे। आप सिर्फ लाइक और सब्सक्राइब करना, बाकी अगर मार्केट में दुम्मा ना उठा दिया तो कह देना।
फर्स्ट बेस की तरफ हम आए हैं और ये वाला बेस मिला है। चलिए ये वाले बेस पे अपने वाला अटैक करते हैं और देखते हैं कितनी देर ये बेस अपने आप को डिफेंड कर पाएगा, कितनी देर तक अपनी जान बचा पाएगा। भाई स्वीपर इतना परेशान करता ना जिसकी कोई हद नहीं। एयर डिफेंस से भी ज़्यादा खतरनाक होता है स्वीपर, क्योंकि एयर डिफेंस कम से कम इलेक्ट्रो ड्रैगन्स को मारने तो देता है, स्वीपर तो मारने नहीं देता। सिंगल टारगेट आ नहीं पाया, which is not a good thing for us, पर चलो कोई नहीं। सारी चीज़ें कहाँ मिलती हैं ज़िंदगी में, कुछ ना कुछ तो छूट ही जाता है। ड्रैगन्स हैं भी हमारे पास काफ़ी सारे, दो तीन चार ही हैं बल्कि, काफ़ी सारे कहाँ हैं, चार हैं, एक गया, दो गए। आरसी मरने वाली है क्योंकि किंग के हत्ते चढ़ गई है। वो इस चीज़ का फ़ायदा उठाएगी और आगे की तरफ बढ़ जाएगी और बस हो गया काम।
हो गई है शुरुआत तीन स्टार के साथ, पेल के रख देंगे गाइस आज हम सबको, किसी को भी नहीं छोड़ेंगे। Base number two,
centre town hall का ये बेस, इस पे क्या करेंगे हम कि मिल पाए हमको थोड़ी सी पेस। ओके, इधर से जाना पड़ेगा, with the help of slammer जाएंगे। अब आप कहोगे स्लैमर ही क्यों यूज़ करा भाई, क्योंकि Supercell वालों ने बना के दिया है तो यूज़ तो करना है ना कहीं ना कहीं पे। जहाँ लगता है कि हो जाएगा यहाँ पे तो कर लेते हैं यूज़। अब ये कैसे पता चलता कहाँ पे हो जाएगा भाई, ये एक्सपीरियंस से आता है, और एक्सपीरियंस कैसे मिलता है, खेलने से।
कोई उसकी गुट्टी नहीं है जिसको पकड़ के पिला दिया जाए कि आपको पता चल जाएगा, ऐसा कोई चक्कर नहीं है। आप अटैक करते जाओ तरह तरह के बेसिस पे, कभी ब्लिम्प यूज़ करो, कभी स्लैमर यूज़ करो, <clears throat> आपको आइडिया लगना स्टार्ट हो जाएगा कि कब कहाँ पे क्या इस्तेमाल करना है। चलो काफ़ी कुछ तो मिल गया है। तीन फ्रीज बची हैं अभी मेरे पास, जो कि मुझे लग रहा है कि स्वैग की जा सकती हैं, इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी उनके। चलो एडवांस में ही कर देते हैं। एक दो तीन चार, और बन गया इस बेस का भूत मेरे यार।
और ज़्यादा टाइम भी लगता नहीं इलेक्ट्रो ड्रैगन को तीन स्टार मारने में, डेढ़ से दो मिनट के अंदर काम हो जाता है। कभी कभी ऐसा हो जाता है आर्मी भटक जाती है तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है, बट जनरली डेढ़ से दो मिनट में आप ट्रिपल मार सकते हो इलेक्ट्रो ड्रैगन्स के साथ। नेक्स्ट बेस कौन सा होगा?
इस तरह के बेसिस का मेरे को बहुत ज़्यादा वो था आइडिया, मतलब किस तरह के बेसिस आते ही है, क्योंकि ये खास बनाए गए हैं अटैक फेल कराने के लिए। और इन पे मैं थोड़ा सा अलग तरीके का आजकल अटैक करता हूँ। ब्लिम पहुँचा दिए सीधा टी एस तक विदाउट एनी स्पेल। हमको मिल गया town hall, which is a good thing for us. दो रेज मार दी गई हैं। आर्मी बढ़ रही है शानदार तरीके से, पर एयर स्वीपर बढ़ने नहीं दे रहा है यार। एयर स्वीपर मिल जाए ना तो काम हो जाए। दूसरे वाला, ये वाला नहीं, दूसरे वाला, पर नहीं मिल पाया। दो फ्रीज बचा के रखनी पड़ेंगी लग रहा है, क्योंकि सीसी के अंदर अभी बचा है I think लावा, और लावा से भिड़ने के लिए फ्रीज और पॉइजन लगेगी। हाँ लावा आ गया।
कोई दिक्कत नहीं है, भिड़ लेंगे लावा से भी। डबल फ्रीज बची हैं जो कि मुझे लग रहा है हम स्वैग कर पाएंगे, ज़रूरत पड़ेगी नहीं।
<clears throat> बहुत गोल्डन अटैक सिखा रहा हूँ मैं आपको, ये वाला अटैक आपको कम ही देखने को मिलेंगे पूरे यूट्यूब के अंदर,
क्योंकि इस तरह के बेसिस मिलते बहुत है और इस तरह के बेसिस पे लोग अटैक फेल करते बहुत है, क्योंकि उनको सही तरीका मालूम ही नहीं होता इस तरह के बेसिस का। अगले बेस के लिए निकले हैं और काफ़ी लेजेंडरी टाइप का ये बेस मिला है। बहुत पहले हमने इस बेस को देखा हुआ है, आज बहुत टाइम बाद ये वाला बेस देख रहा हूँ, तो थोड़ा सा आइडिया है मेरे को इस बेस का, क्योंकि हम ओल्ड पुशर हैं। ओल्ड पुशर बोले तो सदियों पुराने अटैकर, जिसने ऑलमोस्ट सब तरह के बेसिस ऑलरेडी देखे हुए हैं। कितना भी आप चेंज कर लो अपने को ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि हमें बूढ़े अटैकर गाइस, बुढ़ापा बीत गया हमारा पुशिंग करते हुए, बट आजकल हमने छोड़ दी थी, थोड़ी बहुत कर लेंगे इस बार आप कहोगे तो, वरना थोड़ा बहुत पेल पाल के फिर से छोड़ देंगे। हाँ आ गया सिंगल टारगेट, नाइस। किंग के साथ मुलाकात करेगी क्वीन अब, which is not nice for queen. King के साथ जब जब मुलाकात होती है तो क्वीन की पिटाई होती है। एक फ्रीज बची है, तीन चार इलेक्ट्रो ड्रैगन्स बचे हैं। एयर डिफेंस निकालना सबसे इम्पोर्टेंट है और उसको अपन निकाल के छोड़ेंगे ही, बाकी का काम करेंगे अब इलेक्ट्रो ड्रैगन्स। अब यहाँ से आगे का वतन इलेक्ट्रो ड्रैगन्स के हवाले साथियों। एक एयर एक्सबो है जो कि असली दिक्कत का कारण बनी हुई है। फ्रीज लगा दी हमने आखिरी अपनी। चार इलेक्ट्रो ड्रैगन्स हैं, कौन बचाएगा इसको और कब तक ये एयर एक्सबो कुछ उखाड़ पाएगी।
अब यहाँ से चेन डैमेज जाएगा
बचे हुए पूरे बेस पे।
बट यहाँ पे तो हमारे इलेक्ट्रो ड्रैगन के ऊपर ही चेन डैमेज पड़ गया भाई, खत्म हो गया ऑलमोस्ट। डिफ <laughs> डिफेंस बचा हुआ है और अटैक खत्म होने वाला है। उल्लू लगा पड़ा है भाई, ये तो कम, ये तो डिफरेंट सा हो गया कुछ अनएक्सपेक्टेड चीज यहाँ पे देखने को मिल रही है, बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड। उल्लू उल्लू <laughs> भाई, उल्लू ने काम लुल्लू कर दिया यहाँ पे। ऐसा लग रहा था इतने सारे इलेक्ट्रो ड्रैगन सारे मर गए बेचारे वहां पे, पर उल्लू बाज नहीं आया भाई। नेक्स्ट बेस रेडी है पिटाई खाने के लिए। चलो बोल तो दिया, अब करने का समय आ गया है और करा कैसे जाए वो सोच रहा हूँ अब, क्योंकि बंदा जोश जोश में बोल तो देता है। सबसे पहले फ्री में टाउन हॉल मिल रहा था उसी को निकाल लेते हैं। वैसे फ्री में कभी कुछ नहीं मिलता। मेरा मेरा स्पेल्स लगे हैं, मेरी आर्मी लगी है, फ्री कहाँ था भाई ये। और एक किंग गलत जा रहा है, ये हमेशा की तरह पागल है भाई ये, इसके हमेशा गलत काम चालू ही रहते हैं। जाके सीसी निकालेगा और सीसी में से पता नहीं क्या निकलेगा। हेड हंटर और गोबलिन दोनों ही निकल गए। गंदी गंदी चीज़ें हैं दोनों ही। धनाधन फ्रीज लग रही है मेरी और मल्टी निकल नहीं रहा, और सारा गेम बिगड़ा है किंग की वजह से। ऐसे सेक्शन में जाके घुस गया जहाँ पे उसकी कोई नहीं पूछ रहा था, किसी ने नहीं कहा था उधर आने के लिए, बट गया फिर भी उधर, क्या कर सकते हैं। उसीलिए तो वो किंग है, किंग is always king. गलत जगहों पे घुसने में माहिर है।
पर चलो कोई नहीं, चालीस ट्रॉफी तो फिर भी हमको मिल ही जाएंगी और उतना ही हमको चाहिए था भाई। जहाँ मर्जी घुस, चालीस ट्रॉफी दे दे यार चुपचाप, दिमाग ना ख़राब कर भाई, बहुत मेहनत लग रही है दादा। Let's go for the next मुर्गा की तलाश। मुर्गा की तलाश हो गई है
और एयर स्वीपर बहुत खतरनाक पोजीशन में है। दो सिंगल टारगेट इन्फर्नो भी है इस बेस के ऊपर, एकदम डेंजरस बेस है, सोचना पड़ेगा भाई।
इसमें ना दो बलून और ब्लिम्प मारेंगे सीधा, देखी जाएगी जो होगा। चलो भाई एक एयर स्वीपर मिल गया और टाउन हॉल मिल गया, इससे ज़्यादा चाहिए भी नहीं अब। अब सीधा अटैक मार देंगे, हाँ मार देंगे इधर से। मेरे गले को क्या हो गया भैया, खुरकुर खुरकुर हो गई थी। आर्मी टोटली रॉन्ग जा रही है, बट ये तो आर्मी का हमेशा से ही काम रहा है गलत जगहों पे जाने का। किंग सही जा रहा था फिर गलत आ गया। अरे क्वीन मत जा मत जा मत जा, आगे मत जाइए, एक कदम और आगे गई तो नुकसान हो जाएगा। बहुत चलो सीसी आ गया, अभी डर नहीं है। सिंगल टारगेट दो दो बचे हुए हैं, थोड़ा सा तो डर है। सिंगल टारगेट थोड़ी खतरनाक चीज़ होती है, आपको पता ही है। एक को आरसी निकाल देगी लग रहा है, और एक छोड़ दे छोड़ देते हैं क्वीन के नाम का, क्योंकि कोई और तो निकाल भी नहीं पाएगा। और क्वीन को पहले किंग को टेक डाउन करना पड़ेगा। काफ़ी सारी चीज़ें हैं क्वीन के सामने अभी भिड़ने के लिए। इलेक्ट्रो ड्रैगन तो यहीं पे गिरने वाले हैं, क्योंकि ब्लैक माइन से ब्लैक माइन निकल रही है। अब भिड़ेगी क्वीन किंग के साथ, और उसके बाद भिड़ेगी जाइंट बॉम्ब से, क्योंकि यहाँ पे जाइंट बॉम्ब्स ज़रूर होंगे। कितने होंगे पर? एक, दो, और ये फ्रीज नहीं हो जाती
तो काम हो जाता हमारा नौ दो का ग्यारह।
Let's go for the next attack and we have this very very old base. बहुत पहले ये वाला बेस इस्तेमाल किया जाता था, आज भी किया जाता है। वैसे मैंने देखा है कई बंदों को इस बेस के साथ पुशिंग करते हुए, और वो भी ग्लोबल टॉप टेन आईडीज़ में से एक। अभी भी इस तरह के बेसिस के ऊपर ट्रस्ट करते हैं। सो ऑब्वियसली कुछ ना कुछ तो इनके अंदर है कि लोग अभी भी इस्तेमाल करना चाह रहे हैं इन बेसिस को। किंग को डिप्लॉय करने का टाइम आ चुका है। काफ़ी देर से हमने किंग को बचा के रखा था।
ग्राउंड एक्सबो एक मिल गई, एक नहीं मिली। लावा भी निकलना रह रहा है सीसी में से। किंग को दौड़ाना पड़ेगा लग रहा है अब, वरना किंग फंसवा देगा। एक आखिरी फ्रीज को इस्तेमाल करने का समय आ गया और अब भिड़ंत होगी लावा के साथ किंग की। किंग आता आएगा नहीं लावा के, किंग भागता रहेगा इधर से उधर, और इस चीज़ का फ़ायदा उठाएंगे क्वीन और आरसी, क्योंकि लावा का अब कोई काम रह नहीं जाएगा, बेचारे का भटकता ही रहेगा बस। इसीलिए रोक के रखा था आरसी को कि एक बार लावा किंग के ऊपर जाके एंगेज हो जाएगा ना, तो फिर हमारे पास काफ़ी टाइम होगा आरसी के साथ बचे हुए बेस को निकालने के लिए। और वही हमने किया, और जो कहा सो किया, और ये बेस ख़त्म। टाइम आ गया आज का आखिरी अटैक करने का, और आखिरी अटैक के नाम पे मिला हमको ये वाला बेस, जिसकी साथ हमको करनी है थोड़ी सी पेस के बात बन जाए फिर हमारी किसी भी भेस। ब्लिम्प मारेंगे एकदम अजीब से एंगल से, जहां पे टोर्नेडो निकलने के चांस ना हो। और आइडिया हमारा सही था, टोर्नेडो यहाँ पे नहीं है। पॉइजन डाली गई है। किंग भाई साहब फंस गए हमारे। एयर स्वीपर को निकाल दिया है मरते मरते। और सबसे अच्छी बात यह है कि आर्टिलरी भी डाउन हो चुकी है। क्वीन आगे की तरफ बढ़ रही है, साथ में आर्मी भी है। ग्राउंड एक्सपोज, चलो एक को तो निकाल देगी। इलेक्ट्रो पहुंच गया हमारा एक ग्राउंड एक्सपो के पास। आरसी की एबिलिटी गो वेंट गोन हो गई है। सिंगल टारगेट अभी असली खतरा बना हुआ है यहाँ पे।
क्वीन को बचाने के लिए लग रहा है फ्रीज की कुर्बानी देनी पड़ेगी। चलो फ्रीज तो दोबारा आ जाएगी, क्वीन कहाँ से आएगी दोबारा? मतलब क्वीन भी नहीं आएगी, बट फ्रीज को नहीं जाने दे सकते, मतलब क्वीन को नहीं जाने दे सकते। जबान बार बार भूल जा रहा हूँ इसमें, ट्रूप्स के नाम भूलने में मैं एक्सपर्ट हूँ, ये तो तब भी क्वीन है। और जाते जाते लग रहा है ये वाला बेस भी हो जाएगा ट्रिपल, या नहीं होगा? ब्लैक माइंस फंसा तो नहीं देंगे इसको, बेस को, अटैक को हमारे। क्वीन तो मर गई। और वार्डन देखो कहाँ पे लगा हुआ है, बेवकूफ़ है वार्डन गाइस बचपन से ही। पर इस बेस को तो ट्रिपल लगवा के ही रहेगा। तो बस गाइस आज की वीडियो में रहेगा इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। पसंद आएगी तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूं आप लोगों से बहुत जल्द एक और शानदार वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखें और आप बताना पुशिंग करने का है कि नहीं।